Hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज हम सीखेंगे कि how to calculate coordination number and oxidation number. तो सबसे पहले हमें ये चीज तो पता है कि जो coordination number होता है वो क्या होता है कि जो भी हमारे central metal atom होते हैं उनसे जितने भी लिगेंड डायरेक्टली अटैच हो रहे होते हैं वही हमारा coordination number होता है। It means जो भी हमारे टोटल नंबर ऑफ लिगेंड्स हैं which are directly connected to our central metal atom, उसको हम क्या बोलते हैं, लिगेंड्स को, जो टोटल नंबर ऑफ लिगेंड्स है उसी को हम बोलते हैं coordination number. जैसे इस एग्जांपल में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे हमारा central metal atom है कोबाल्ट, ठीक है। तो कोबाल्ट से क्या हो रहा है कि NH3 ammonia जो है एज अ लिगेंड जुड़ा हुआ है। कितना अमोनिया जुड़ा है यहाँ पे, 6। It means कुछ ऐसा स्ट्रक्चर हो जाएगा, है ना, 6 अमोनिया हमारे जुड़े होंगे कोबाल्ट से डायरेक्टली। तो ये जो है ना, ये जो 6 अमोनिया है ना, यही जो 6 अमोनिया, यही आपका क्या है, coordination number है, ठीक है। तो सिंपल वे में आपको ये चीज तो क्लियर हो गई कि coordination number बेसिकली होता क्या है। जो भी टोटल नंबर ऑफ लिगेंड्स हमारे central metal, metal atom से डायरेक्टली अटैच होते हैं उन्हीं को क्या बोलते हैं हम, coordination number, ठीक है। तो जैसे इस वाले क्वेश्चन में हमें coordination number निकालना हो तो इसके लिए coordination number हमारा क्या हो जाएगा, 6, क्योंकि ये कोबाल्ट हमारा क्या है, central metal atom है और इससे अमोनिया जुड़ा हुआ है। कितने अमोनिया के मॉलिक्यूल्स जुड़े हुए हैं, 6, 6 है ना यहाँ पे। तो जो ये 6 है ये आपका क्या हो जाएगा, coordination number. अब इसके लिए अगर हमें oxidation number calculate करना है तो वो हम कैसे करेंगे उसको देख लेते हैं। <clears throat> अगर oxidation number निकालना है तो जैसे कोबाल्ट के लिए हमें निकालना होता है इसमें, ठीक है, तो इसको हम x मान लेते हैं, ठीक है। तो हमने लिख लिया x। अब अमोनिया के यहाँ पे कितने एटम हैं, 6 है ना टोटल। NH3 के कितने एटम है यहाँ पे, 6 है, तो हमने लिखा है यहाँ पर क्या, x plus 6 into, अब NH3 जो है आपका अमोनिया, ये कैसा लिगेंड है, न्यूट्रल है, तो इस पे कितना चार्ज होगा, 0। न्यूट्रल के लिए चार्ज होता है 0, तो हमने लिखा 6 इंटू 0, ठीक है। अब इस साइड आ जाते हैं। अब यहाँ पे क्या है, क्लोरीन है, ठीक है, Cl3 है, 3 है, तो क्या लिखेंगे, प्लस 3 और Cl जो है इसका चार्ज लिखेंगे। तो Cl पे आपको पता होगा कि माइनस वन चार्ज होता है, तो हमने लिख लिया माइनस वन, ठीक है, माइनस वन। अब इस आप कॉम्प्लेक्स में देखिए कि इस कॉम्प्लेक्स में ऊपर में कोई सा भी चार्ज नहीं दिया हुआ है, ठीक है। तो जब कोई सा भी चार्ज नहीं दिया हुआ है तो कैसे इक्वेट करेंगे, इक्वल टू 0।
अगर यहाँ पे कोई चार्ज होता तब यहाँ पर इक्वल टू के बाद हम वो चार्ज को मेंशन करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया x प्लस सिक्स, क्योंकि अमोनिया के सिक्स एटम है यहाँ पे, सिक्स इंटू जीरो, जीरो क्यों है? क्योंकि एन एच थ्री कैसा है? न्यूट्रल है, तो न्यूट्रल के लिए चार्ज होता है हमारा जीरो, तो हो गया six into zero plus three into chlorine का चार्ज होता है माइनस वन, तो हमने उसको मेंशन कर दिया plus three into minus one is equal to zero. इसको आप सॉल्व कर लीजिए तो क्या हो जाएगा, एक्स और सिक्स इंटू जीरो जीरो हो गया आपका, और ये क्या हो जाएगा minus three is equal to zero, या एक्स इज इक्वल टू क्या वैल्यू आ गई, प्लस थ्री। तो ये जो प्लस थ्री आपका आया ना, ये है oxidation number कोबाल्ट के लिए, ठीक है। यहाँ पे प्लस थ्री चार्ज आएगा मतलब, ठीक है, समझ गए इस चीज को। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं हम, इसमें क्या है, N I C O carbonyl group है यहाँ पे, कितना है ये, फोर है, ठीक है। तो इसके लिए अगर हमें सबसे पहले क्या निकालना है, coordination number, तो क्या होगा आप खुद सोचिए। ये निकल क्या है हमारा, central metal atom है, इससे लिगेंड जुड़े हुए हैं, ठीक है, कार्बोनिल जुड़ा हुआ है, कितना जुड़ा हुआ है, चार एटम जुड़े हुए हैं टोटल इसके। तो जो ये फोर है ये क्या हो जाएगा, इसका coordination number हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पे मैं लिख रही हूँ coordination number क्या हो जाएगा इसके लिए, फोर। Coordination number निकालना तो बहुत सिंपल है। अब oxidation number हमें निकालना है, oxidation number भी लिख सकते हैं आप इसको, या oxidation state भी लिख सकते हैं, ठीक है, दोनों एक ही चीज है। तो इसके लिए निकालना है हमें निकेल के लिए, ठीक है। तो Ni को हमने क्या मान लिया, निकेल को X मान लिया, X then plus four into क्या लिखेंगे हम, कार्बोनिल जो ग्रुप होता है ये भी कैसा होता है, ये भी न्यूट्रल लिगेंड है, तो इसका भी चार्ज आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो हमने लिखा four into zero is equal to, अब यहाँ पर भी देखिए इस कॉम्प्लेक्स में भी कोई चार्ज नहीं मेंशन किया हुआ है, तो जब नहीं मेंशन किया तो कैसे इक्वेट करेंगे, इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, x की वैल्यू निकालिए, ये x plus four into zero आपका क्या हो गया, जीरो हो गया, तो क्या हो जाएगा x is equal to zero. It means यहाँ पे जो oxidation number होगा वो क्या हो जाएगा निकेल के लिए, जीरो हो जाएगा। क्लियर हो रहा? थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। अब इस वाले क्वेश्चन में अगर आपको बोले coordination number निकालने के लिए तो आप इजीली बता सकते हैं। Fe यहाँ पे क्या है आपका, central metal atom है और Cn ligand है, तो कितने लिगेंड जुड़ रहे हैं, सिक्स, तो सिक्स क्या हो गया इसका, coordination number हो गया। क्लियर है ये चीजें? अब इसका oxidation state क्या हो जाएगा या oxidation number क्या हो जाएगा, अब हमें Fe के लिए निकालना है, तो Fe को हमने मान लिया X, तो क्या हो जाएगा ये X प्लस, अब Cn जो है, Cn के कितने एटम है यहाँ पे, सिक्स है टोटल, तो क्या लिखेंगे सिक्स इंटू Cn पे जो चार्ज होता है उसको हम मेंशन करेंगे, तो क्या चार्ज होता है Cn पे, माइनस वन, तो हमने लिखा माइनस वन, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इस कॉम्प्लेक्स के ऊपर में चार्ज दिया हुआ है, कितना, फोर माइनस चार्ज दिया हुआ है, ठीक है। तो हमने इसको लिख लिया माइनस फोर, ठीक। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, एक्स और ये क्या हो गया? Minus six is equal to minus four, या एक्स इज इक्वल टू क्या हो गया? ये माइनस फोर और ये प्लस सिक्स, तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो गया? प्लस और माइनस आपका क्या हो गया? माइनस हो गया, तो ये क्या हो गया? प्लस का टू, क्योंकि वैल्यू इसकी बड़ी है ना, तो हो गया प्लस का टू। इट मीन्स जो oxidation number होगा Fe के लिए वो क्या हो जाएगा आपका? प्लस टू हो जाएगा। क्लियर हो रही है चीजें? नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, इसको मैं ऊपर लिख देती हूँ, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है आपका fourth number, Z N then C L four, और इस पे भी चार्ज दिया हुआ है टू माइनस चार्ज, ठीक है। अब इसके लिए अगर आपको निकालना है coordination number तो क्या हो जाएगा? अब जिंक हमारा यहाँ पे क्या है? central metal atom है और इससे क्लोरीन एज अ लिगेंड जुड़ा हुआ है। कितने क्लोरीन के एटम जुड़े हैं? फोर, तो इट मीन्स coordination number क्या हो जाएगा? फोर। Oxidation number या oxidation state अगर आप निकालोगे तो वो क्या हो जाएगा? अब जिंक के लिए हमें निकालना है तो हमने इसको मान लिया एक्स, जिंक को हमने क्या मान लिया? एक्स प्लस, अब Cl के कितने एटम है यहाँ पे? फोर हैं, तो क्या लिखेंगे? फोर इंटू, अब क्लोरीन पे कितना चार्ज होता है? माइनस वन, तो हमने लिखा four into minus one is equal to, अब इस पूरे कॉम्प्लेक्स पे क्या चार्ज दिया हुआ है? टू माइनस दिया है, तो हमने लिखा माइनस टू, ठीक है। इसको सॉल्व कर लीजिए, ये क्या हो जाएगा? X minus four is equal to minus two, या x इज इक्वल टू क्या हो गया ये आपका माइनस टू और ये हो गया प्लस फोर। क्या आ जाएगा ये? x is equal to plus और माइनस आपका क्या हो गया? माइनस, तो क्या हो गया ये टू, और चार्ज क्या होगा? प्लस। क्लियर हो रही चीजें? तो यहाँ पर जो आपका oxidation number आया वो क्या आ गया? प्लस टू आ गया जिंक के लिए। क्लियर है? एक हम लास्ट एग्जांपल देख लेते हैं, ये हमारा रह गया है के थ्री एफ ई सी एन का होल सिक्स। अब इसके लिए जब हमें coordination number निकालना होगा तो क्या हो जाएगा? यहाँ पर एफ ई हमारा central metal atom है, के थ्री हमारा क्या है? काउंटर आयन या सिंपल आयन, और सी एन सिक्स हमारा क्या है? सी एन का होल सिक्स, ये हमारा लिगेंड है। तो central metal atom से जो भी टोटल नंबर ऑफ लिगेंड्स आपके डायरेक्टली अटैच होते हैं वही होता है हमारा coordination number. तो क्या हो जाएगा coordination number? सिक्स। अब इसके लिए जब हम oxidation state निकालेंगे तो वो क्या हो जाएगा? यहाँ पर देखिए के थ्री है तो सबसे पहले इसको लिखेंगे थ्री इंटू के पे कितना चार्ज होता है पोटेशियम पे? प्लस वन, तो हमने लिखा प्लस वन। अब Fe को हमने मान लिया है एक्स, क्योंकि ये central metal atom है, इसी के लिए हमें निकालना है, तो इसको हमने एक्स मान लिया, ठीक है। Plus six into C N पे कितना चार्ज होता है? माइनस वन, तो हमने लिखा minus one is equal to क्या लिखेंगे? जीरो, क्योंकि यहाँ पे इस कॉम्प्लेक्स के ऊपर कोई भी चार्ज मेंशन नहीं है, तो इज इक्वल टू जीरो।
अब इसको सॉल्व कर लीजिए, ये क्या हो गया, three plus x minus six is equal to zero, ठीक है, या x इज इक्वल टू आपका क्या हो गया सिक्स और ये माइनस थ्री, या x is equal to plus का थ्री। तो ये जो प्लस थ्री आपका आया ये क्या है, oxidation number है आपका Fe के लिए। क्लियर है चीजें? Coordination number क्या होता है, जो भी टोटल नंबर ऑफ लिगेंड्स आपके डायरेक्टली अटैच होते हैं central metal atom से, वो होता है हमारा coordination number. और oxidation number को आप कैसे कैलकुलेट करते हो, जिसके लिए आपको निकालना है central metal atom के लिए, उसको आप एक्स मान लेते हो और बाकी जो भी आपके यहाँ पे दे रखे हैं उनमें चार्ज, जो भी इसके ऊपर चार्ज होता है उसकी वैल्यू पुट करके सॉल्व करके आप इजीली निकाल लेते हो। जैसे एग्जाम्पल में आपने निकाला बिल्कुल ऐसे ही आपको निकालना है, कोई मुश्किल नहीं आएगी इसको निकालने में। अगर इस टॉपिक में कोई सा भी आपको डाउट आ रहा है तो आप प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। आई होप आज का वीडियो आपको यूजफुल लगा होगा। वीडियो अगर आपको यूजफुल लगा है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिएगा और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.